अपने Facebook पर your account is restricted for one horse ऐसे तरह आपका Facebook पर आगर restricted का problem आ रहा है तो इस problem को कैसे solve करें इस problem को solve करके अपने account को कैसे 100% ठीक है रहें मैं आज के इस वीडियो में ऐसे trick के बारे में बताऊंगा अगर आपने आज का यह वीडियो देख लिया तो कभी भी यह problem आपकी Facebook पर नहीं आएगा और यह problem आपका Facebook से permanently solve हो जाएगा आज का इस वीडियो में मैं आपको एक तरीका बताऊंगा पर वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपके एक चोटास रिक्विस्ट करता हूँ इस ब्रोग अब तक आपने लाइक नहीं किया तो लाइक कर दीजिए और शेयरल को सब्सक्राइब करके बैल आइकोन को प्रेस करकर करके अफ्रण्स चलिया वीडियो शुरू कर लेता है जैसे कि आपर आप देख पा रहे है एक गंटा के लिए रेस्टेक्टिट कर दिया है मेरा ये एकाउंट दोस्तो इस प्रॉब्लम को सोल करने के लिए यहाँ से आपको बेक आ जाना है गैस बेक आने के बाद आपको क्या करना है आपको पहले से अपने फेस्बुक पर जान इस पर क्लिक करेंगे गाई नीचे की तरफ थोड़ से स्क्रोल करना है आपको नीचे की तरफ स्क्रोल करेंगे तो यहां पर दिखाए देगा आपको help and support पर क्लिक करने के बाद यहां पर दिखाए देगा और एक option report a problem आपको report a problem पर क्लिक कर देगा телефон a problem पर क्लिक करने के बाद और second number पर दिखाय का continue to report a problem दुस्तों आपको क्या करना है continue to report a problem पर click करना है continue to report a problem पर click करना है जैसे यहाँ पर click करेंगे थोड़ा time loading वगरा लेगा आपको सामने में लेकिन दोस्तों यहाँ पर यह वाला interface आ जाएगा दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाए देगा include in report इस पर आपको click करना है जैसे इस पर click करेंगे guys यहाँ पर यह वाला interface आ जाएगा आपको सामने यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीची की दरफ आपको जाना है थोड़ा सा नीची की दरफ जाएगे तो यहाँ पर एक option मिलेगा settings देखिए दोस्तो यहाँ पर नीची की दरफ तानेगे तो यहाँ पर दिखाए देगा settings आपको settings वाला option पर click करने के बाद दोस्तो यहाँ पर दिखाए देगा add image दोस्तो यहाँ पर नीची एक option दिखाए देगा add image का एक option दोस्तो देखिए आपको add image पर click करके वो वाला जो screenshot अपने पहले लिया है screenshot को set कर देना है पहले आपको add image पर click करना है add image पर click करके आपका gallery बिल्कुल ही खुल कर आ जाएगा gallery खुल कर आ जाएगा जिस screenshot आपने अभी के अभी लिया है screenshot को select कर देना है उपर पर इसको select कर देना है Marker के इसको select कर देना है जैसे Marker के select करेंगे दोस्तो आपका यह जैसे कि यहाँ पर देखिये यहाँ स्क्रिंशोट बिलकुल ही select हो चुगा है और आभी उपर पर एक description आपको लिखना है दोस्तो यहाँ पर जोस्तो देखिए description पर मैंने क्या लिखिया Dear Facebook Team, I have got restricted problem in my Facebook account Please solve my personal Facebook account problem as possible, thank you यह लिखना है, दोस्तो आपको यह वाला PDF लिख लेना है इसको मैं description पर भी देदूँगा दोस्तो आपको यह वाला लिख लेना है पहले दोस्तो देखिए इसका screenshot add image पर click करके इसका screenshot देना है और यहाँ पर description पर यह लिखना है और अभी आपको completely यह होने की बाद आपको उपर के कोना पर आपको send कर देना है यहाँ पर एक send का option दिखाए देगा, इस पर send कर देना है send करने के साथ इसाथ आपका यह बिल्कुल ही send हो जाएगा दोस्तो देखिए यह send हो चुका है, facebook tip के पास जा चुका है ऐसे तरह इसको send कर देना है, यह send करने के बाद आपका यह problem 100% solve हो जाएगा